आज का टॉपिक है surveyor compass and prismatic compass में डिफरेंस। तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Kivip_Tech Civil Engineering में। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जो आप Surveyor Compass होता है या Prismatic Compass, ये प्रैक्टिकली भी और एग्जाम पर्पस से भी बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन इससे रिलेटेड बहुत सारे कंफ्यूजन भी होते हैं कि जैसे ग्रेजुएटेड सर्किल है वो किस में अटैच रहता है, किस में नहीं रहता है, कहाँ पर नॉर्थ कहाँ पर साउथ रहता है, कौन सा ब्रास का रहता है, एल्यूमिनियम का क्या रहता है, मतलब ऐसे बहुत सारे डाउट होते हैं, क्या इसके लीस्ट काउंट होते हैं। तो जितने भी आपके डाउट है आज हम इस वीडियो में उसी को दूर करेंगे और एट लास्ट हम प्रीवियस ईयर के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को भी देखेंगे, जिससे आपको पता चल पाए कि किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
और दोस्तों यदि आपने हमारे नए चैनल कूल सिविल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने एक सीरीज स्टार्ट किया है जिसमें मैं 60 सेकंड के अंदर आपको एक पूरा टॉपिक कंप्लीट समझाने की कोशिश करूंगा। तो प्लीज आप सभी से रिक्वेस्ट है कि हमारे नए चैनल कूल सिविल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सभी लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। अब चलिए स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले हम बात करेंगे Prismatic Compass की। इमेज में आप देख सकते हैं यह है आपका Prismatic Compass. ध्यान से देखिएगा, यह है Prismatic Compass. Prismatic Compass इस वजह से कहा जाता है क्योंकि इसके इस पोर्शन पर एक प्रिज्म लगा होता है, इसी वजह से इसे बोलते हैं Prismatic Compass. और ये इमेज में आपका दिखाया गया है कि Prismatic Compass के कितने सारे कंपोनेंट्स हैं, ठीक है, हर कंपोनेंट का क्या नाम है। इस इमेज को मैं अपने टेलीग्राम ग्रुप और पेज पर डाल दूंगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। टेलीग्राम पर भी मुझे फॉलो कर लीजिएगा क्योंकि जितने भी इमेज है और पीडीएफ है मैं वहां पर अपलोड करता रहता हूं। तो चलिए अब जानते हैं Prismatic Compass के उन इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में जिससे रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। फर्स्ट पॉइंट है मेजर्स WCB। आपका जो Prismatic Compass होता है वो WCB यानी Whole Circle bearing को मेजर करता है। आप सभी जानते हैं होल सर्किल यानी कि कंप्लीट सर्किल में कितना एंगल होता है, 0 डिग्री से 360 डिग्री तक होता है। इमेज में आप देख सकते हैं, ठीक है, ये आपका Prismatic Compass. ये साउथ में 0 डिग्री से शुरू होता है, west 90 degree, north 180 degree, east 270 degree and वापस 360 डिग्री एट साउथ, यहां पर ये फिनिश हो जाता है। तो आपने देखा कि यहां पर जो एंगल है वो 0 डिग्री से लेके 360 डिग्री तक कुछ भी हो सकता है, तो इसे ही बोलते हैं हम Whole Circle bearing, जो कि Prismatic Compass मेजर करता है। South 0 degree, 0 degree to 360 degree, जैसा कि मैंने अभी आपको दिखाया था कि साउथ में 0 डिग्री होता है और टोटल एंगल की बात करें तो ये 0 डिग्री से लेके 360 डिग्री तक कुछ भी मेजर कर सकता है। Wide needle that attached with the graduated ring. आपका जो निडल होता है थोड़ा वाइड होता है, थोड़ा चौड़ा होता है और निडल आपका ग्रेजुएटेड रिंग से अटैच रहता है। ग्रेजुएटेड रिंग क्या होता है? एक ऐसा रिंग जिसपे आपके सारे एंगल्स जो हैं वो लिखे रहते हैं। देख सकते हैं आप इमेज में, यह है Prismatic Compass और इसमें जो इसका निडल है वो काफी वाइड, काफी चौड़ा है और ये निडल दोनों तरफ से आपका ग्रेजुएटेड रिंग से अटैच है। याद रखिएगा कि मैं Prismatic Compass की बात कर रहा हूं, क्वेश्चंस ऐसे ही पूछे जाते हैं। पूछ लेगा कि Prismatic Compass में जो निडल होता है वो ग्रेजुएटेड सर्किल से अटैच रहता है कि नहीं, तो पता होना चाहिए। इमेज आप ध्यान में रखिए तो आपके कई क्वेश्चन अपने आप ही हो जाएंगे।
Needle pivoted at Agate cap jewel bearing.
Prismatic compass का जो निडल होता है, इमेज में आप देख सकते हैं, यहां पर जो निडल होता है इस पर एक कैप लगा होता है जहां पर वो पिवोट रहता है, ठीक है, तो इसे बोलते हैं एज्ड कैप, इस कैप को एज्ड कैप बोलते हैं। और यहां पर जो ये बियरिंग बनता है ये होता है जेवल बियरिंग।
इमेज में आप देख सकते हैं ये होता है आपका ज्वेल बियरिंग। आपके Prismatic Compass में जहां पर आपका नीडल टिका रहता है वहां पर यही बियरिंग बनाया जाता है। Graduated ring not attached with the compass box. आपका जो ग्रेजुएटेड रिंग होता है वो कंपास बॉक्स से अटैच नहीं रहता है, यानी कि ये फ्रीली मूव करता है। इसका मतलब यह है, इमेज में आप देख सकते हैं ये है आपका ग्रेजुएटेड सर्किल और ये आपका बॉक्स के साथ अटैच नहीं रहता है। और वही हमने थर्ड पॉइंट में पढ़ा था कि इसकी नीडल वाइट होती है और ये ग्रेजुएटेड सर्किल से अटैच रहता है। तो भैया कुल मिला के बात इतनी है कि आपका जो नीडल होता है वो वाइड होता है, नीडल आपका अटैच रहता है ग्रेजुएटेड रिंग से, लेकिन ग्रेजुएटेड रिंग कंपास बॉक्स से अटैच नहीं रहता है। यानी कि जैसे ही आपका नीडल मूव करेगा वैसे ही आपका साथ में उसके ग्रेजुएटेड रिंग भी मूव करेगा। बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत ज्यादा कंफ्यूज करता है, तो याद रखिएगा। Graduation inverted and clockwise on the graduated ring, read by prism. आपका जो ग्रेजुएशन होता है यानी कि जितने भी आपके एंगल्स लिखे रहते हैं वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में और उल्टे लिखे रहते हैं, जिसे कि प्रिज्म के द्वारा सीधा पढ़ लिया जाता है। जैसे कि अगर आप ऊपर से देखेंगे तो 270 डिग्री कुछ इस टाइप से लिखा होगा, जिसे प्रिज्म के द्वारा सीधा पढ़ लिया जाएगा। Prism attached at south end, आपका जो प्रिज्म होता है वो साउथ एंड पर अटैच रहता है, यानी जहां पर ग्रेजुएटेड रिंग में साउथ लिखा रहता है वहीं पर ही अटैच रहता है। Prismatic compass is portable, tripod not essential. आपका जो Prismatic Compass होता है ये पोर्टेबल होता है। पोर्टेबल का मतलब यह है कि जरूरी नहीं है कि हम इसे ट्राइपोड पर ही यूज कर सकते हैं, इसे हम हाथ में लेकर भी रीडिंग पढ़ सकते हैं। लीस्ट काउंट 30 मिनट, ब्रैकेट में मैंने लिखा हुआ 30 मिनट क्योंकि यहाँ पर लोगों को कंफ्यूज होता है, वो सोचते हैं 30 सेकेंड, ठीक है, तो याद रखना सेकेंड नहीं मिनट में होता है, वो भी 30 मिनट है Prismatic Compass का least count. Sighting and reading can do together, यहाँ पर ऑब्जेक्ट को साइट करना और रीडिंग पढ़ना दोनों एक साथ किया जा सकता है। अब हम अगर बात करें Prismatic Compass के जो कंपोनेंट है वो किस मेटल के बने होते हैं, तो यहाँ पर जो आपका बॉक्स होता है वो बना होता है ब्रास का और निडल होता है वो एल्यूमिनियम का। जैसा कि आपको इमेज में दिखाई दे रहा होगा जो Prismatic Compass का बॉक्स है ये हल्के पीले रंग का दिखाई दे रहा है, ठीक है, हर पीली चीज सोना नहीं होती, तो इसका जो बॉक्स है ये ब्रास का बना होता है, ठीक है, और जो इसके ऊपर काला काला दिखाई दे रहा है ना ये पेंट है, ठीक है। अगर इसकी मेटल की बात करें तो ये ब्रास का होता है, और वहीं अगर हम बात करें इसके निडल की तो निडल आप देख सकते हैं ऐसे हल्का व्हाइट कलर का है ना, तो ये एल्यूमिनियम का होता है, नॉन फेरस मेटल का बना होता है। अब हम बात करेंगे Prismatic Compass के टेम्परेरी एडजस्टमेंट के बारे में। सबसे पहले किया जाता है सेंटरिंग, फिर लेवलिंग और उसके बाद फोकसिंग। फर्स्ट स्टेप में आपका जो इंस्ट्रूमेंट यानी Prismatic Compass है उसे सेंटर के ठीक ऊपर लाया जाता है, इसे बोलते हैं सेंटरिंग। फिर इसके बाद किया जाता है लेवलिंग, जिसमें आपका ये चेक किया जाता है कि आपका जो Prismatic Compass है वो हॉरिजॉन्टल लेवल में है या नहीं, इसे बोलते हैं लेवलिंग। इसके बाद क्या आता है फोकसिंग। फोकसिंग में आपके प्रिज्म को एडजस्ट किया जाता है जिससे आपकी रीडिंग साफ-साफ दिखाई दे। और इन सब के बाद आपका इंस्ट्रूमेंट तैयार हो जाता है रीडिंग पढ़ने के लिए।
अब आप अपना Prismatic Compass सर्वे स्टार्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये Prismatic Compass से रिलेटेड वे सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जिससे रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। तो वीडियो को बड़े ध्यान से देखना एक दो बार, ठीक है, ताकि आपको कोई भी डाउट ना रहे। और वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, जिससे आपको सारी वीडियोस टाइम टू टाइम मिलती रहे। इसके बाद हम बात करेंगे Surveyor Compass के बारे में, लेकिन उससे पहले आपके लिए एक प्रश्न जिसका जवाब आपको कमेंट करना है। क्वेश्चन है, which type of bearing support prismatic compass needle. जो आपका Prismatic Compass का जो निडल होता है उसमें कौन सा बेयरिंग लगा रहता है? तो जो भी इसका करेक्ट आंसर हो मुझे कमेंट कीजिए। आई होप अगर आपने वीडियो ध्यान से देखा होगा तो आप इसका जवाब जरूर देंगे। तो जिसको भी पता है प्लीज कमेंट जरूर कीजिएगा और कमेंट करने से पहले वीडियो को लाइक करिएगा। अब चलिए अब हम डिटेल में जानते हैं Surveyor Compass के बारे में।
Surveyor Compass इमेज में आप देख सकते हैं, ये आपका Surveyor Compass, ध्यान से देखिएगा, आपको इमेज देख के ही समझ में आ जाएगा कि क्या डिफरेंस है Prismatic Compass और Surveyor Compass. Prismatic Compass अभी आपने देखा था और ये है surveyor compass.
Surveyor compass measure RB, आपका जो Surveyor Compass है वो Reduce Bearing को मेजर करता है। जैसे कि Prismatic Compass कैसे करता था WCB में, मतलब कि Whole Circle bearing में, वहीं Surveyor Compass करता है Reduce Bearing में। और इसका मतलब क्या होता है, मेजर फ्रॉम नॉर्थ और south point whichever is close towards the east और वेस्ट। आपका जो एंगल या बेयरिंग है वो नॉर्थ और साउथ से नापा जाता है और किस ओर, ईस्ट या वेस्ट जो भी उसके नजदीक हो। इसे ही बोला जाता है reduce bearing. Zero degree at south and north. यहां पर साउथ और नॉर्थ पे जीरो डिग्री होता है और ईस्ट और वेस्ट पे 90 डिग्री होता है। East and west are interchanged. इसका मतलब यह है कि Surveyor Compass में आपका जहां ईस्ट होता है वहां वेस्ट लिखा रहता है और जहां वेस्ट होता है वहां पर ईस्ट लिखा रहता है।
नॉर्मली आपने डायरेक्शन कुछ इस तरीके से देखा होगा, east west north south. East आपका राइट हैंड साइड रहता है, वेस्ट आपका लेफ्ट हैंड साइड रहता है, ठीक है। लेकिन Surveyor Compass में ऐसा नहीं होता। Surveyor Compass में आपके राइट हैंड साइड में वेस्ट और लेफ्ट हैंड साइड में ईस्ट होता है। तो समझ गए ना कि ईस्ट और वेस्ट इंटरचेंज होता है in case of surveyor compass.
Edge bar needle that not attach with the graduated ring. यहां पर जो निडल होती है वो काफी नुकीला, काफी पैना होता है और आपका निडल ग्रेजुएटेड रिंग से अटैच नहीं रहता। आपको अगर याद होगा तो Prismatic Compass में क्या था कि निडल आपका ग्रेजुएटेड सर्किल से रिंग से अटैच था, लेकिन यहां पर वो दोनों अलग रहेंगे, अटैच नहीं रहेगा। जैसा कि आपको इमेज में दिखाई भी दे रहा होगा कि निडल जो है वो ग्रेजुएटेड रिंग से अटैच नहीं है और काफी नुकीला है। लीस्ट काउंट 15 मिनट, याद रखना 15 मिनट है, 15 सेकेंड नहीं, यहीं पर ही बहुत बार गलती हो जाती है। Surveyor Compass का 15 मिनट और वहीं अगर हम बात करें Prismatic Compass का तो उसमें 30 मिनट होता है। ग्रेजुएटेड रिंग
Attached with box. आपका जो ग्रेजुएटेड रिंग होता है वो बॉक्स के साथ अटैच नहीं रहता है, जैसा कि आपको इमेज में दिखाई दे रहा है। यहाँ पर जो आपका रिंग है वो बॉक्स के साथ अटैच है, लेकिन आपका जो निडल है वो ग्रेजुएटेड रिंग से अटैच नहीं है। अगर आप ध्यान करेंगे तो Prismatic Compass में क्या था कि आपका निडल ग्रेजुएटेड रिंग से अटैच है, लेकिन ग्रेजुएटेड रिंग जो है वो बॉक्स से अटैच नहीं है। यही सब छोटी-छोटी बातें हैं जो आपको ध्यान रखना है, ऐसे ही एग्जाम में आपको कंफ्यूज कर देता है। Not portable, used only with tripod. आपका जो Surveyor Compass है वो पोर्टेबल नहीं है, मतलब कि इसे हाथ में लेके आप रीडिंग नहीं पढ़ सकते हो, आपको ट्राइपॉड का यूज करना ही पड़ेगा Surveyor Compass के केस में। Angle both in clockwise and anti clockwise direction. आपका Surveyor Compass में जो एंगल्स लिखे होते हैं वो क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज दोनों में लिखा रहता है। इमेज में आप देख सकते हैं। Sighting and reading can not do together. आपकी जो साइटिंग है और रीडिंग है दोनों एक साथ नहीं कर सकते हैं, क्योंकि रीडिंग आप ऊपर से पढ़ते हैं और साइटिंग आप साइड से देखते हैं। लेकिन अगर हम बात करें Prismatic Compass तो उसमें हम दोनों एक साथ कर सकते थे। वही अगर हम बात करें टेम्परेरी एडजस्टमेंट की, तो यहां पर सबसे पहले क्या आता है सेंटरिंग और उसके बाद लेवलिंग। अब आप ये सोचेंगे कि मैं तो फोकसिंग खा गया, लेकिन ऐसा नहीं है। जिस जिसको पता है कि मैंने फोकसिंग क्यों नहीं लिखा, अभी वीडियो को पॉज करो और जाके मुझे कमेंट करके बताओ, ठीक है। वैसे मैं बता रहा हूं कि इसका रीजन क्या है। एक्चुअली आप सेंटरिंग में क्या करते हैं कि आपके इंस्ट्रूमेंट को सेंटर के ठीक ऊपर लेके आते हैं। वहीं आप लेवलिंग में चेक करते हैं कि आपका इंस्ट्रूमेंट जो है वो हॉरिजॉन्टल प्लेन में है या नहीं। अब इसके बाद बात करें फोकसिंग। अगर आपको याद होगा तो Prismatic Compass से जब हमने फोकसिंग किया था तो हमने क्या पढ़ा था कि फोकसिंग का मतलब होता है कि आपका जो प्रिज्म होता है उसे एडजस्ट करते हैं ताकि आपको रीडिंग साफ-साफ दिखाई दे। अब आप मुझे ये बताओ कि Surveyor Compass में क्या आपने प्रिज्म का यूज किया? क्या Surveyor Compass में प्रिज्म लगा होता है? नहीं लगा होता है। जब प्रिज्म लगा ही नहीं होता है तो आप फोकसिंग किस बात का करेंगे? तो यानी आपको सिर्फ जरूरत है सेंटरिंग की, लेवलिंग की, लेकिन फोकसिंग की जरूरत नहीं है, याद रखिएगा। तो दोस्तों ये था आपका Survey Compass के बारे में जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो में हमने Prismatic Compass और Surveyor Compass में क्या-क्या डिफरेंस है हमने सबको पढ़ लिया है। आई डोंट थिंक कि अब आपका कोई भी क्वेश्चन इससे रिलेटेड आपका रह जाएगा। जैसा कि मैंने पहले कहा था कि मैं कंपास से रिलेटेड आपके एमसीक्यू भी कराऊंगा, लेकिन दोस्तों यहाँ जब वीडियो आपका 10 मिनट से ऊपर की बन जाती है तो इसमें अपलोडिंग में और इसके एडिटिंग में थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है, इसीलिए मैं एमसीक्यू के लिए आपके लिए एक नया वीडियो लेके आऊंगा। तो प्लीज इस वीडियो को उससे पहले बड़े ध्यान से देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, जिससे आपको सारे एमसीक्यूज अपने आप ही हो जाए।
आपके लिए एक प्रश्न जिसका जवाब आपको कमेंट करना है, आपको बताना है कि आइसोक्लिनिक लाइन क्या होता है, ठीक है। आप मुझे कमेंट करिए कि आइसोक्लिनिक लाइन क्या होता है। इसके साथ साथ आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे आपको सारी वीडियोस और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे। और साथ में दोस्तों हमारा जो नया चैनल है Cwill007, उसे जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वहां भी मैं अच्छे अच्छे टॉपिक्स पर वीडियोस लेके आ रहा हूँ, ठीक है।